हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Rita's Tadka में। और आज हम बनाएंगे instant mirch ka achar. इसे बनाने में सिर्फ आपको पाँच मिनट लगेंगे और खाने के बाद आपको यकीन नहीं होगा कि इस अचार को आपने सिर्फ पाँच मिनट में बनाया है। इतनी टेस्टी, इतनी चटपटी लगती है ना ये मिर्च खाने में। कोई भी अगर आप बोरिंग सा खाना खा रहे हैं ना, साथ में आप ये मिर्च ले लीजिए, उस खाने का स्वाद भी बढ़ जाएगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं बनाना ये mirch ka achar. तो इसके लिए यहाँ पे ये मैंने हरी मिर्च ले ली है। तो सबसे पहले आपको हरी मिर्च को अच्छे से धो लेना है और किसी भी साफ से कपड़े से पोंछ लेना है। पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो हरी मिर्च आप किसी भी साइज़ की ले सकते हैं, बड़े साइज़ की, छोटे साइज़ की। मैंने यहाँ पे दोनों साइज़ की ली हैं। अब हमें हरी मिर्च को काटना किस तरीके से है ये देख लेते हैं। ये देखिए, बीच में से हमें इस तरीके से कट करना है। ये देखिए, इसी तरीके से बाकी सारी मिर्च हम काट के रेडी कर लेंगे। तो जो बहुत बड़ी वाली साइज़ की मिर्च होती है वो आप ना लें, क्योंकि वो थोड़ी सी कम चटपटी होती है, मतलब तीखी नहीं होती है। ये वाली मिर्च ज़्यादा तीखी होती है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये देखिए, इस तरीके से सारी मिर्च को काट के हमें पहले रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे सारी मिर्च काट के रेडी कर ली है। और दूसरी साइड अब यहाँ पे हमने कढ़ाई गरम करने के लिए रख दी है। इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच जीरा, साथ ही में डालेंगे आधा छोटी चम्मच मेथी दाना और आधा छोटी चम्मच हम इसमें डालेंगे राई। इन तीनों को हमें हल्का सा रोस्ट करना है, क्योंकि हमें इन तीनों का पाउडर बनाना है। तो पहले हम इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो लगातार चलाते हुए हम इसे मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे राई चटकने लगी है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। बहुत ज़्यादा हमें इन्हें रोस्ट नहीं करना है, जलाना नहीं है। अब इस पे हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग। इसको भी इसमें हल्का सा भून लेंगे और इन सबको ट्रांसफ़र कर देंगे किसी भी बाउल में। जब ये सारी चीज़ें ठंडी हो जाएंगी तो जार में डाल के इनका दरदरा पाउडर बनाएंगे। एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है। और अब हम ले लेंगे कोई भी बाउल और इसमें हम थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो एक छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, आधा छोटे चम्मच के करीब डाल देंगे हल्दी पाउडर, साथ ही में डाल देंगे आधा चम्मच काला नमक और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे सौंफ पाउडर, ये दो बड़े चम्मच। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको ज़रूर डालना है। दो चम्मच के करीब डालेंगे और साथ ही में वो मसाला ऐड कर देंगे जो हमने रोस्ट करके जिसको हमने पीसा है। देख सकते हैं आप, बिल्कुल दरदरा है, एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है इसका। और साथ ही में हम इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच अमचूर पाउडर। आप इसकी जगह पे चाट मसाला भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला और एक बड़ा चम्मच डाल देंगे नमक। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो नमक आप इसमें एक बार टेस्ट कर लें, अगर आपको नमक कम लग रहा है तो आप यहाँ पे नमक और भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच देगी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। तो अगर नहीं है देगी लाल मिर्च तो आप स्किप कर सकते हैं। और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नींबू का रस, मतलब आधा छोटे चम्मच के करीब डाल देंगे। इससे क्या है, इससे खट्टापन बढ़ेगा और मिर्च भी ख़राब नहीं होती है जल्दी से। और अब इसमें हम डाल देंगे मस्टर्ड ऑयल, तो कच्चा ऑयल ही हम इसमें डालेंगे और इसमें मिक्स करेंगे। ऑयल हमें यहाँ पे कितना डालना है ये आपको ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना, बस इतना डालना है कि ये सारी चीज़ें अच्छे से बाइंड हो जाए। तो थोड़ा सा ऑयल और डाल देते हैं, तो तकरीबन एक या डेढ़ चम्मच के करीब हमने इसमें ऑयल डाला है। मिक्स कर देंगे इसे भी। तो ये देखिए मैंने इसमें आधा चम्मच के करीब और मस्टर्ड ऑयल डाला था और इस तरीके का हमें मसाला बना के रेडी कर लेना है। अब हम इसको मसाले को मिर्च के अंदर भरेंगे। तो सबसे पहले हाथों पे हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे जिससे कि ये मिर्च हमारे हाथों पे लगे ना। या आप कोई भी ग्लव्स पहन सकते हैं अगर आपको मिर्च से थोड़ी सी एलर्जी है तो। अब इस तरीके से हम इसके अंदर मसाले को भरेंगे। ये देखिए थोड़ा सा मसाला आपको लेना है हाथों में और इस तरीके से दबाते हुए मिर्च के अंदर भरेंगे। पहले मिर्च को इस तरीके से खोल लेंगे जहाँ से हमने कट किया है और इसके अंदर हम मसाले को अच्छे से भर देंगे इस तरीके से। तो सभी मिर्च के अंदर हम मसाले को भर के पहले रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए सभी मिर्च के अंदर मसाले को हमने अच्छे से भर लिया है। और अगर मसाला आपका थोड़ा सा बच जाता है तो आप उसे फेंके ना, किसी भी डब्बे में भर के आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं पंद्रह से बीस दिन तक। जब भी आपका मन करे फटाफट से निकालें और इंस्टेंट मिर्च का अचार बनाएं। और अब इन्हें हम फ्राई करेंगे तो उसके लिए कढ़ाई में हम डालेंगे दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल और ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो इस अचार के लिए कोशिश करें कि आप मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करें, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, जो भी आप ऑयल पसंद करते हैं खाना वो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें ये मिर्च डाल देंगे और इनको हम दो या तीन मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे ढक के। ज़्यादा देर नहीं लगती है, सिर्फ दो से तीन मिनट लगते हैं, बस बीच-बीच में आपको इन्हें चलाते रहना है। तो ढक देते हैं और लो फ्लेम पे दो मिनट तक पहले इन्हें फ्राई करेंगे। तो बस थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे, ये देखिए मिर्च सारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं, बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। और सिर्फ दो से तीन मिनट या ज़्यादा से ज़्यादा चार मिनट लगेंगे आपको इन मिर्च को फ्राई करने में। अब यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। और बस गैस की फ्लेम को बंद करने के बाद थोड़ी देर तक हम इसको ऐसे ही चलाते रहेंगे क्योंकि कढ़ाई गर्म है, नहीं तो ये मसाला नीचे से जल जाएगा। और ये देखिए सिर्फ दो से तीन मिनट लगे हैं इसे बनाने में और बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुकी है। और जब आप इसे खाएंगे ना, खाने के बाद आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा जो हमने इसमें कच्चा मस्टर्ड ऑयल डाला है उसका टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आपको इसमें लगेगा।
तो ये लीजिए instant mirch ka achar बनके रेडी है। आप इन्हें स्टोर भी कर सकते हैं। जब ये मिर्च अच्छे से ठंडी हो जाए तो आप इन्हें फ्रिज में रख दें, आठ से दस दिन तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं हो सकती है। आप इसे किसी भी डब्बे में या किसी भी बर्तन में आप इसे करके ढक के आप इसे फ्रिज में रखें। तो बस देर किस बात की, जल्दी से आप ये instant mirch ka achar बनाइए और खाइए और जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के बताइए। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और साथ ही में मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वाली रेसिपी कैसी लगी। हम जल्दी ही मिलेंगे ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।